हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज मैं नाश्ते में डोसा बनाने जा रही हूँ। तो ये देखिए, ये डोसा मिक्सचर आता है पैकेट में। इससे मैं आधे कप दही में घोल कर तैयार करके 10 मिनट के लिए छोड़ दी हूँ ताकि ये अच्छी तरह से फूल जाए। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है फ्रेंड्स, और घोल ना ही ज़्यादा पतला ना ही बहुत गाढ़ा रखना है। और एक तरफ मैं तवा गर्म होने के लिए चढ़ा दी हूँ, नॉन स्टिक तवा। इसमें डोसा अच्छा बनता है, चिपकता नहीं है। तो इसे कलछी के सहायता से मैं इसमें बैटर डालूँगी और इसे धीरे धीरे फैलाना है पूरे तवे पर। इसके पैकेट पे तो लिखा है कि इसमें दस डोसा बनेगा, लेकिन जब मैंने इससे बनाया तो सात ही डोसा बना, शायद मैंने बड़ा डोसा बना दिया। और इस तरह से किनारे में थोड़ा थोड़ा हल्का तेल डालना है ताकि हमारा डोसा जो है वो आसानी से निकल आए फ्रेंड्स। और एक तरफ मैं सांभर बनाकर तैयार करके रखी हूँ और चटनी भी बनाकर तैयार करके रखी हूँ, बस उसका तड़का लगाना बाकी है। अब मैं डोसे के ऊपर आलू वाला मसाला डालूँगी। ये देखिए, मैंने मसाला डाल दिया और अब इसे धीरे से पलटेंगे फोल्ड करते हुए। ये देखिए, बहुत ही आसानी से निकल आता है। ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है, गोल्डन कलर, और हमारा क्रिस्पी डोसा तैयार है फ्रेंड्स। अब मैं चटनी में तड़का लगाऊंगी। तो मैंने एक कलचुल में सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल, कढ़ी पत्ता और लाल मिर्च डालकर, राई डालकर मैं तड़का लगा रही हूँ। और सांभर और चटनी के लिए एक ही साथ मैंने तड़का तैयार किया है। आधा मैं चटनी में डालूँगी और आधा मैं सांभर में डालूँगी। तो हमारा कितना जल्दी फटाफट नाश्ता तैयार हो गया है फ्रेंड्स। मेरा बाय।